दोस्तों कैसे हैं? उमिद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे? आज मैं दोस्तों आप लोग के लिए टास्लेशन लेके आया हूँ क्योंकि अंग्रेजी सीखने के लिए टास्लेशन सीखना जरूरी होता है टासलेशन में एक एक वर्ट को तोड़के समझाया जाता है इसलिए अभी हम स्टार्टिंग से अंग्रेजी सिखाना सुरू किये हैं तो टासलेशन वता रहे हैं दोस्तो यह जो टासलेशन है इजी है आप लोग को आता होगा तो आप लोग मिलाएं जैसे मैं खाता हूँ अब यहाँ पर लाश्ट में ता लगा हुआ है न तो यहाँ पर जो हूँ है यह नहीं लगेगा इसको बनाने का दूसरा तरीका होता है तो बनाते हैं मैं खाता हूँ तो इसका हो जाएगा I, E, A, T I eat मैं खाता हूँ मैं पढ़ता हूँ तो इसका हो जाएगा I, R, E, A, D I read मैं पढ़ता हूँ मैं जानता हूँ तो मैं का होता है I जानना का होता है no K, N, O, W No, I know मैं जानता हूँ हम लोग पढ़ते हैं तो we read R, E, A, D read हम लोग पढ़ते हैं नेक्स्ट है, हम लोग खेलते हैं, तो वी पले, पले, वी पले हम लोग खेलते हैं, तुम पढ़ते हो, तो तुम कहो जाता है यू, और पढ़ना कहो जाता है रीड, र-e-a-d, रीड, यू रीड, तुम पढ़ते हो, तुम गाते हो, तो य-o-u, यू, और गाना कहो जाता है स सिंग तुम गाते हो आप खेलते हैं तो आप कहो जाता है यू और खेलना कहो जाता है पले यू पले आप खेलते हो नेक्स्ट है तुम नाचते हो तुम कहो जाता है यू और नाचना कहो जाता है डांस तुम नाचते हो इसका नेक्स टांसलेशन है आप लोग पढ़ाते हैं तो आप लोग कहो जाता है यू और पढ़ाना तो पढ़ाना कहो जाता है टीच यू टीच आप लोग पढ़ाते हैं नेक्ट है वह गाती है तो अब गाती है लड़की है तो लड़की में C लगता है तो यहाँ पर हो जाएगा C और गाना तो गाना का हो जाता है सिंग तो वह है ना तो इसके साथ S लग जाएगा तो सी सिंग्स वह गाती है राम जानता है तो राम नाम है तो यहाँ पर राम ही होगा राम राम क्या है थर्ड परसन सिंग्लर नंबर है तो इसके साथ S या इस लगता है तो यहाँ पर जानना है ना तो जानना का जाता है नो के एन ओ डबलू नो और इसमें S लग जाता है रा मैं खाता हूँ, I eat, मैं पढ़ता हूँ, I read, मैं जानता हूँ, I know, हम लोग पढ़ते हैं, we read, हम लोग खेलते हैं, we play, तुम पढ़ते हो, you read, तुम गाते हो, you sing, आप खेलते हैं, you play, तुम नाचते हो, you dance. आप लोग पढ़ते हैं, you teach, वो गाती है, see sings, राम जानता है, राम नौज.